नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है दीपावली का त्यौहार आने वाला है। उससे पहले धनतेरस जो है बहुत खास माना जाता है। हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार धनतेरस से ही प्रारंभ हो जाती है हमारी दीपावली का त्यौहार। साथ ही साथ हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को ही जो है धनतेरस मनाया जाता है, जो इस साल 2019 में 25 अक्टूबर के दिन यानी शुक्रवार के दिन पड़ रहा है। काफ़ी शुभ संयोग बन रहा है क्योंकि माता लक्ष्मी का ही दिन है और शुक्रवार का दिन है, धनतेरस का दिन है। इस दिन देवताओं के वैद्य यानी कि धन्वंतरी जी की पूजा करने का विधान है। इनकी पूजा से व्यक्ति को आरोग्य और निरोगी जीवन का आशीर्वाद प्राप्त होता है, सुंदर काया प्राप्त होती है, समृद्धि प्राप्त होती है। धन्वंतरी को भगवान विष्णु का ही अवतार माना जाता है, इसी वजह से माता लक्ष्मी को भी ये दिन जो है अति प्रिय है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार समुद्र मंथन के साथ शरद पूर्णिमा को चंद्रमा, कार्तिक द्वादशी को कामधेनु गाय, त्रयोदशी को धन्वंतरी और चतुर्दशी को माँ काली और अमावस्या को माँ लक्ष्मी माता सागर से उत्पन्न हुई थी। कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को जो है धन्वंतरी का जन्म बनाया जाता है। इसीलिए धन्वंतरी के जन्मदिन पर इस जब भी हम धनतेरस पे कोई भी सामान खरीदते हैं, उन्हें ही समर्पित कर कर सामान खरीदते हैं तो ऐसा माना जाता है उस सामान में जो है बढ़ोतरी होती है। जो आप सामान खरीदते हैं अपने जीवन में उसका आपको जो है बहुत सारा लाभ प्राप्त होता है। कहा जाता है समुद्र मंथन के समय धन्वंतरी ने संसार को अमृत प्रदान किया था। उन्होंने धनतेरस के दिन आयुर्वेद का ही जो है आविष्कार किया था, जिससे आज मानव जाति का कल्याण हो रहा है। धनतेरस का जो शुभ समय रहेगा 2019 का, दीपावली से दो दिन पूर्व धनतेरस होता है। इस साल कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी की तिथि जो है 25 अक्टूबर को पड़ रही है, जो कि दिन में चार बजकर बत्तीस मिनट से चालू हो जाएगी। इस समय पर आप जो है कोई भी सामान खरीद सकते हैं। धनतेरस का सामान इस शुभ अवसर पर खरीदना या इस शुभ घड़ी में खरीदना आपको काफी लाभ देगा। और जो अगले दिन 26 अक्टूबर को दिन में दो बजकर आठ मिनट तक का ये अमृत काल रहेगा, यानी ये शुभ वेला रहेगी। इस समय पर आप जो है अपना कोई भी सामान, सोना चांदी या घर के बर्तन खरीदना चाहते हैं, कपड़े खरीदना चाहते हैं या कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं तो इसी समय पर खरीदिए, आपको काफी लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ ही साथ भाइयों और बहनों, धनतेरस के दिन सायंकाल के समय पर आप जो है यमराज के नाम का दीपदान जरूर करें। ऐसा माना जाता है कि अगर घर पर कोई अकाल मृत्यु का भय जो है वो नहीं रहता है, साथ ही साथ आपके जीवन में यमराज की जितनी भी दुविधाएं रहती हैं वो समाप्त हो जाती हैं। धनतेरस के दिन सोना या चांदी के आभूषण के साथ साथ सिक्के खरीदने, बर्तन खरीदने, और अगर आप ये सब सामान नहीं खरीद सकते हैं, जैसे कई बार बहुत होता भी है तो हम नहीं खरीदना चाहते हैं, किन्हीं भी वजहों से अगर आप सोना चांदी नहीं खरीदना चाहते हैं तो इस दिन बतासे ज़रूर खरीदें, क्योंकि बतासे जो है साक्षात लक्ष्मी जी का स्वरूप माने जाते हैं। इस दिन इन्हें खरीदना आपके जीवन में शुक्र ग्रह को प्रबल करता है।
मिट्टी के दीपक ज़रूर खरीदने चाहिए। साथ ही साथ कई स्थानों पर धनतेरस के दिन जो है दिवाली की तरह ही पूजा होती है, तो कोशिश करें कि इस दिन श्री गणेश जी की पूजा, लक्ष्मी माता की पूजा के साथ साथ माँ कालिका देवी की भी पूजा करें, क्योंकि माँ काली की पूजा करने से भी आपके जीवन में जो है काफ़ी आपको विघ्न जो होते हैं वो तो दूर होते हैं, शत्रु शांत होते हैं, कर्ज मुक्ति से भी राहत मिलती है। साथ ही साथ अगर उनकी पूजा आपके घर में नहीं होती है, सिर्फ उनके नाम का जयकारा लगाकर आप जो है माता लक्ष्मी के ही सभी, जैसे हम पार्वती जी के ही सभी स्वरूप मानते हैं, वैसे ही माँ लक्ष्मी, महाकाली और महासरस्वती जो वैष्णो देवी में विराजमान है, तो जब माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो आप कोशिश करें कि आप जो है तीनों माताओं के जयकारे भी लगाएं। जैसे आप महालक्ष्मी, महाकाली और माँ सरस्वती को प्रणाम करें, उनके नाम का भोग निकालें और जो भी आपका कार्य है वो कर लें। आप दिवाली के समय पर, क्योंकि अमावस्या भी रहती है और धनतेरस के समय पर भी विशेष तौर पर माँ कालिका की पूजा करनी चाहिए, तो आप ज़रूर करें ये कार्य। आप देखेंगे आपके जीवन से कर्ज मुक्ति भी होगी, शत्रु भी शांत होंगे, राहु केतु की भी पीड़ा जो है समाप्त होगी। और दिवाली के समय पर माँ काली की पूजा करने से आपके जीवन में शनि ग्रह जो है वो भी शांत होते हैं, क्योंकि शनि ग्रह केवल दो देवी देवताओं की पूजा से शांत होते हैं, वो है हनुमान जी और माँ कालिका देवी। तो आप कोशिश करें कि पूजा पाठ करें और धनतेरस के दिन में अगर आप जितनी पूजा करेंगे और जितने फल प्रदान करेंगे उतना ही आपके जीवन में सुख समृद्धि आपके जीवन में अगले साल बनेगी। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। धन्यवाद दोस्तों।